किसी ने क्या खूब कहा है, जहां भी जाएगा रोशनी ही फैलाएगा, किसी चराग का कोई एक मकान नहीं होता। दोस्तों, कुछ शख्सियतों की मिसाल ऐसी है जिन पर ये पंक्तियां एकदम सटीक बैठती हैं। जी हां, आज हम जिस व्यक्तित्व की बात करने वाले हैं उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी एक सफल रेडियो जोकि से। इसके बाद वो मायानगरी में लंबे समय तक एक चमकता सितारा साबित हुए और अंत में देश की राजनीति में एक सफल राजनेता के रूप में उन्होंने अपना नाम रोशन किया। ये कमाल की शख्सियत कोई और नहीं बल्कि सुनील दत्त साहब हैं। प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता और राजनीतिज्ञ सुनील दत्त का जन्म छह जून साल उन्नीस सौ उनतीस को अविभाजित पंजाब के झेलम जिले में हुआ। सुनील का असली नाम था बलराज दत्त और इनका ज्यादातर बचपन यमुना नदी के किनारे मदाली गांव में बीता, जो कि हरियाणा प्रदेश में है। यहां से शुरुआती शिक्षा पूरी कर लेने के बाद बलराज ने आगे की पढ़ाई मुंबई के जय हिंद कॉलेज से की। बचपन से ही बलराज को फिल्में देखने का बेहद शौक था और वे अभिनेता बनने की चाहत भी रखते थे। मुंबई में पढ़ाई पूरी कर लेने के बाद वो सिनेमा में करियर बनाने के लिए स्ट्रगल करने लगे। हिंदी सिनेमा में उस समय बलराज साहनी एक जाना पहचाना नाम हुआ करते थे। ऐसे में बलराज दत्त ने अपना नाम बदलकर सुनील दत्त कर लिया और नए नाम के साथ काम तलाशने लगे। सुनील दत्त के करियर की शुरुआत हुई रेडियो से। इन्हें साउथ एशिया की सबसे पुराने रेडियो स्टेशन रेडियो सिलोन में एक उद्घोषक के रूप में नौकरी मिली। अपनी बुलंद और अलहदा आवाज की बदौलत एक उद्घोषक के रूप में सुनील दत्त बेहद लोकप्रिय हुए। लेकिन कुछ समय बाद ही एक बार फिर उनके अभिनय की रुचि जाग उठी। सुनील ने दोबारा से फिल्मों में काम तलाशना शुरू किया। आखिरकार साल उन्नीस सौ पचपन में सुनील की पहली फिल्म रेलवे प्लेटफॉर्म प्रदर्शित हुई। ये फिल्म कुछ खास नहीं चली। इसके बाद साल उन्नीस सौ छप्पन और साल उन्नीस सौ सत्तावन में सुनील दत्त ने कुंदन, राजधानी, किस्मत का खेल और पायल जैसी कई छोटी फिल्मों में अभिनय किया, लेकिन किसी में भी उन्हें सफलता नहीं मिली। सुनील दत्त ने इन नाकामियों से हार नहीं मानी और संघर्ष जारी रखा। आखिरकार मेहनत रंग लाई और साल उन्नीस सौ सत्तावन में उनकी फिल्म मदर इंडिया प्रदर्शित हुई। ये फिल्म न सुनील के करियर की सबसे बड़ी हिट साबित हुई, बल्कि हिंदी सिनेमा की कालजयी फिल्मों में आज भी शुमार की जाती है। खैर, इस फिल्म से जहां सुनील दत्त को एक अभिनेता के रूप में पहचान मिली, शोहरत मिली, वहीं दूसरी ओर मशहूर अभिनेत्री नरगिस के रूप में अपनी जीवन संगिनी भी मिल गई। दरअसल फिल्म मदर इंडिया में एक सीन के शूट के दौरान सेट पर आग लग गई। इस आग में नरगिस फंस गईं। ऐसे में अपनी जान पर खेलकर सुनील ने उनकी जान बचाई। इसके बाद नरगिस सुनील को दिल दे बैठी। बाद में दोनों ने शादी कर ली।
इस शादी से इनकी तीन संतानें हुईं, बेटे संजय दत्त और बेटियां प्रिया दत्त और नम्रता दत्त। मदर इंडिया की सफलता के बाद सुनील की साल उन्नीस सौ अट्ठावन में फिल्म साधना, साल उन्नीस सौ तिरसठ में फिल्म मुझे जीने दो, साल उन्नीस सौ पैंसठ में फिल्म खानदान और साल उन्नीस सौ सड़सठ में फिल्म पड़ोसन रिलीज हुई। सुनील को इन फिल्मों से भारतीय दर्शकों के बीच सफल अभिनेता के रूप में पहचान मिल गई। इसके बाद साल उन्नीस सौ पैंसठ में सुपरहिट फिल्म वक्त प्रदर्शित हुई। यहां सुनील के सामने बलराज साहनी, राजकुमार, शशि कपूर और रहमान जैसे नामी सितारे थे। इसके बावजूद सुनील ने अपने दमदार अभिनय से दर्शकों का दिल जीत लिया। इसी वर्ष इनकी फिल्में मिलन, मेहरबान और हमराज भी रिलीज हुई। ये फिल्में न सिर्फ सुपरहिट फिल्में थीं, बल्कि इनमें सुनील के अभिनय के नए नए रूप दर्शकों को देखने को मिले। सुनील दत्त ने साल उन्नीस सौ तिरसठ में फिल्म ये रास्ते हैं प्यार के के जरिए फिल्म निर्माण के क्षेत्र में भी कदम रख दिया। ये फिल्म टिकट खिड़की पर ज्यादा सफल नहीं रही। इस फिल्म के बाद सुनील दत्त ने फिल्म मुझे जीने दो का निर्माण किया। ये फिल्म डाकुओं के जिंदगी पर आधारित थी। ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई और फिल्मी दुनिया को अपना पहला एंग्री यंग मैन और सबसे खतरनाक डाकू सुनील दत्त मिला। इसके बाद सुनील दत्त ने अपने भाई सोमदत्त को बतौर मुख्य अभिनेता लेकर फिल्म मन का मीत बनाई, लेकिन ना तो फिल्म ही चली और ना ही सोमदत्त। सुनील दत्त ने साल उन्नीस सौ इकहत्तर में अपनी महत्वाकांक्षी फिल्म रेशमा और शेरा का निर्माण किया। इसका निर्देशन भी उन्होंने किया। इस बड़े बजट की फिल्म को भी दर्शकों ने सिरे से नकार दिया। इसके बाद एक बार फिर सुनील दत्त ने अभिनय की तरफ रुख किया। उनकी फिल्म प्राण जाए पर वचन न जाए, नागिन, जानी दुश्मन और शान आई, ये सारी फिल्में हिट रहीं। हिंदी के अलावा सुनील दत्त ने कई पंजाबी फिल्मों में भी अपने अभिनय के जलवे दिखाए। इन फिल्मों में शामिल हैं मन जीते जग जीते, दुख भंजन तेरा नाम और सत श्री अकाल। ये फिल्में खासा सुपरहिट रहीं। साल उन्नीस सौ अस्सी में सुनील ने अपने बेटे संजय दत्त को फिल्म रॉकी से लॉन्च किया। ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई, लेकिन फिल्म के रिलीज होने के थोड़े समय पहले ही पत्नी नरगिस का कैंसर की वजह से देहांत हो गया। सुनील दत्त इस सदमे से पूरी तरह टूट गए, लेकिन परिवार की जिम्मेदारी भी खुद उनके कंधों पर थी। तो जल्द ही न वो सिर्फ संभल गए, बल्कि पत्नी की याद में नरगिस दत्त फाउंडेशन की स्थापना की। ये वही समय था जब वह सामाजिक कार्यों में ज्यादा दिलचस्पी लेने लगे। सुनील दत्त ने पहले समाज सेवा की और फिर समाज सेवा से राजनीति में प्रवेश कर दिया। कांग्रेस के सहयोग से लोकसभा के सदस्य बने। पहली बार इन्हें उत्तर पश्चिमी लोकसभा सीट से साल उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस पार्टी से टिकट मिला। सुनील दत्त न सिर्फ ये चुनाव जीते, बल्कि लगातार पांच बार इसी सीट से सांसद चुने जाते रहे। और जब इनकी मृत्यु हुई तो इनकी पुत्री प्रिया दत्त भी यहीं से चुनाव जीतकर सांसद बनी। सुनील दत्त एक सच्चे देशभक्त और कुशल सामाजिक कार्यकर्ता भी थे। महाराष्ट्र सरकार ने उन्हें उन्नीस सौ पचहत्तर में जस्टिस ऑफ पीस और साल उन्नीस सौ इक्यासी में शेरिफ बनाया था।
वहीं साल उन्नीस सौ बासठ में चीन से युद्ध के दौरान सुनील ने एक लाख का चंदा दिया था, जो कि उस समय बड़ी रकम हुआ करती थी। राष्ट्रीय सुरक्षा कोष में यह रकम दी गई थी। भारतीय सिनेमा में की गई उनकी शानदार अदाकारी के लिए जहां साल उन्नीस सौ चौंसठ और साल उन्नीस सौ छियासठ में इन्हें दो बार फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला, तो वहीं साल दो हज़ार पाँच में इन्हें हिंदी सिनेमा के सबसे बड़े पुरस्कार यानी दादा साहब फाल्के पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। इसके पहले साल उन्नीस सौ अड़सठ में सुनील को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका था। सुनील दत्त भले ही एक बड़े नेता के रूप में उभर चुके थे, लेकिन अभिनय उनके दिल में हमेशा बसता था। और यही वजह है कि साल दो हज़ार तीन में जब विधु विनोद चोपड़ा ने उनसे फिल्म मुन्ना भाई एम बी बी एस में अभिनय करने को कहा, तकरीबन दस सालों से फिल्मों से दूर रहने के बावजूद सुनील इस फिल्म में काम करने को राजी हो गए। इस ब्लॉकबस्टर फिल्म में उन्होंने अपने ही पुत्र संजय दत्त के पिता की भूमिका निभाई। मुन्ना भाई एम बी बी एस फिल्म को संजय दत्त की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक माना जाता है। कहा तो यहां तक जाता है कि टाडा से छूटने के बाद संजय दत्त की छवि को इसी फिल्म ने सकारात्मकता दी। हिंदी फिल्मों के पहले एंग्री यंग मैन और राजनीतिक तौर पर आदर्श नेता सुनील दत्त का पच्चीस मई साल दो हज़ार पाँच को हृदय गति रुकने से देहांत हो गया, लेकिन शायद वो अमर हैं अपने किए गए कामों को लेकर। वह मदर इंडिया के बिरजू के रूप में या देश के एक आदर्श नेता के तौर पर आज भी हमारे बीच कहीं ना कहीं मौजूद हैं।